नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से सभी का बहुत बहुत स्वागत है All exam guide guru के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। कैसे हो दोस्तों? हमने 400 तक क्वेश्चन पढ़ लिए थे, इस वीडियो में 400 से आगे क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं। एक चीज मैं आपसे कहना चाहता हूं, आप लोगों में से बहुत सारे लोग वीडियो देखते हैं, बहुत सारे लोग बहुत प्यार देते हो, लाइक वगैरह करते हो। दोस्तों कमेंट भी किया करो, आपके जो भी थॉट्स हों उसको लिखा करो कि सर मुझे ये इस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, सर वीडियो अच्छा लग रहा है, सर वीडियो में ये दिक्कत है, ऐसा है वैसा है। अपने विचार प्रकट करना सीखो, तभी तो हमें पता चलेगा कि आपके लिए क्या बेस्ट है, है ना। तो ज़रूर यदि आपने वीडियो खोला है, अच्छा बुरा जो भी सजेशन हो कमेंट ज़रूर किया करो, है ना। और पसंद आए क्वेश्चन तो लाइक किए बिना मत जाना, ठीक है। और साथ ही साथ दोस्तों को शेयर करना यदि वीडियो पसंद आता है तो। जो भी आपके कमेंट हैं बिल्कुल आपकी बात हम देखेंगे, मानेंगे, समझेंगे, जो भी आप बोलेंगे उसको ठीक करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आपके लिए ही है, आप हो तो हम हैं। इसी के साथ स्टार्ट करते हैं 401 से। पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, 401 में लिखा हुआ है टीपू सुल्तान की मृत्यु 1799 में कहां हुई थी? तो श्रीरंगपट्टम बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आपको पता होगा कि चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध के समय हुए। टीपू सुल्तान जी कहां के थे, कमेंट करके बताइएगा। दक्षिण अफ्रीका में स्थित किम्बरले किसके लिए प्रसिद्ध है? तो किम्बरले जो है हीरे के लिए प्रसिद्ध है। विश्व का सबसे व्यस्त समुद्री रास्ता कौन सा है? तो उत्तरी अटलांटिक महासागर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? तो 7 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उच्चतम न्यायालय मतलब सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। किस मुस्लिम शासक ने सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है? तो मोहम्मद गौरी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? तो घनानंद बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। डायनेमो परिवर्तित करता है तो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, मतलब मैकेनिकल को इलेक्ट्रिकल में। भूस्थिर उपग्रह का आवर्तकाल कितना होता है? तो भूस्थिर उपग्रह का आवर्तकाल आपका 24 होता है। राष्ट्रीय गान जनगणमन सर्वप्रथम कब और कहां गाया गया? तो 27 दिसंबर 1911 कोलकाता में गाया गया था। हाइड्रोजन की खोज किसने की? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा कैवेंडिश। वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? तो एडम स्मिथ बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्या क्वेश्चन पूछा गया है, किस वैज्ञानिक ने खोज की कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है? तो कॉपरनिकस बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम किस पर केंद्रित था? तो दुग्ध उत्पादन के लिए। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नए राज्यों के प्रवेश या स्थापना का प्रावधान है? तो अनुच्छेद नंबर 2 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली कहां से ग्रहण की गई है? तो ब्रिटेन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। वर्ष अठारह सौ उनतीस ईस्वी में सती प्रथा का उन्मूलन किसके द्वारा किया गया? तो लॉर्ड विलियम वेटिंग बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मुख्यतः किसके प्रयास से सती प्रथा का उन्मूलन हुआ? तो राजा राममोहन राय बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
हीरा और ग्रेफाइट किसके अपरूप हैं? तो कार्बन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। रसायनों का राजा किसे कहा जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हाइड्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो द्रवों का आपेक्षिक घनत्व बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। स्वतंत्र भारत के प्रथम रक्षा मंत्री कौन थे? तो यहाँ पर बलदेव सिंह बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। संविधान सभा ने जनगणमन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में कब अपनाया? तो 24 जनवरी 1950 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो यह है कानपुर, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। दूसरी पंचवर्षीय योजना ने किसको प्राथमिकता दी? तो भारी उद्योग बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारतीय खिलाड़ी गगन नारंग किस खेल से संबंधित है? तो यहाँ पर एयर राइफल शूटिंग बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो एक टीम में नौ खिलाड़ी होते हैं। आपको बताना है क्रिकेट में कितने खिलाड़ी होते हैं एक टीम में। ब्लैक डेथ या काली मौत किसे कहा कहते हैं? तो फ्लेग बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारत का आइंस्टाइन किसे कहा जाता है? नागार्जुन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ब्रिटिश सरकार का वह गवर्नर जनरल कौन था जिसने भारत में डाक टिकट शुरू किए थे? तो लॉर्ड डलहौजी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। किस सिख ने फारसी में जफरनामा लिखा? तो गुरु गोविंद सिंह बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। प्लासी का युद्ध सत्रह में किन के बीच लड़ा गया? तो अंग्रेजों के सेनापति रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अभी उपराष्ट्रपति कौन है कमेंट करके बताइए। भारत के उपराष्ट्रपति कौन है कमेंट करके बताइए। ओजोन परत हमें किससे बचाती है? तो पराबैंगनी विकिरण बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? ऑक्सीजन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बक्सर के युद्ध सत्रह में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कौन कर रहा था? तो हेक्टर मुनरो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पारादीप बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? तो उड़ीसा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उड़ीसा के सीएम का नाम कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को पॉज कीजिए, कमेंट करिए उड़ीसा के सीएम का नाम। भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो गोंड जनजाति बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा सहनाई। मलेरिया की दवा कुनैन किस वृक्ष से प्राप्त होती है? तो कुनैन की गोली सिलकोना की छाल से प्राप्त होती है। गाय के दूध में हल्का पीलापन किसके कारण होता है? तो कैरोटीन के कारण होता है। ईसीजी किस रोग का पता लगाने हेतु प्रयोग किया जाता है? हृदय, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। आप मुझे कमेंट करके बताइए ईईजी का नाम किसका? ईईजी, ईसीजी का बता दिया मैंने, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। ईईजी का नाम और किस लिए प्रयोग होता है? ईसीजी का पूर्ण नाम क्या है? तो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? तो विटामिन सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गाय के दूध का रंग सफेद किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो केसीन के कारण बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा बेसबॉल। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय एवं आत्मा किसे कहा है? तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद यहां पर सही आंसर हो जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? तो गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा, सुंदरवन डेल्टा जो है वो सबसे बड़ा है। वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है? तो 332 मीटर प्रति सेकंड।
दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अनाईमुड़ी, ऊंचाई है छब्बीस छियानवे मीटर, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा? तो सुभाष चंद्र बोस, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश किसने दिया? तो general R E H Dyer, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पोस्ट ऑफिस के लेखक कौन है? तो रविंद्रनाथ टैगोर, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को कब अपनाया? तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मेसाबी रेंज किस लिए प्रसिद्ध है? तो मेसाबी रेंज जो है लो अयस्क की खान है वहां पर। बंगाल विभाजन की घोषणा किस वर्ष की गई? तो 1905 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन ने की, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो अरावली, बिल्कुल सही आंसर है। राउरकेला इस्पात संयंत्र की स्थापना किसके सहयोग से हुई है? तो ये हुई है जर्मनी के सहयोग से। गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहां हुई है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा बोध गया, बिहार। साक्य या सांख्य दर्शन के प्रतिपादक कौन है? तो महर्षि कपिल, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो क्लीमेंट एटली, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पोंगल किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? तमिलनाडु, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। त्वरण का एसआई मात्रक क्या है? मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, बिल्कुल सही आंसर है। बंगाल का शोक किस नदी को कहते हैं? दामोदर, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो डायलिसिस, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मानव शरीर में लाल रक्त कण मतलब आरबीसी का निर्माण कहां होता है? तो अस्थि मज्जा बोन मैरो, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है? ध्वनि से संबंधित है डॉपलर प्रभाव। माओरी जनजाति कहां पाई जाती है? तो न्यूजीलैंड, इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? 28 दिसंबर 1885, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। वर्तमान में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? तो 545, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो पांच सौ बावन, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किस कारण से होता है? तो पृष्ठ तनाव के कारण। सूर्य के बाह्यतम परत को क्या कहते हैं? तो किरीट या फिर कोरोना कहते हैं, ठीक है। कोरोना तो नाम सुन के ही, हाँ। भारत रत्न पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष हुई? तो उन्नीस सौ चौवन, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कमेंट करके बताइए कि सबसे पहला भारत रत्न किसे मिला, कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो को पॉज कर लो, पहले कमेंट कर लो, उसके बाद तुरंत प्ले कर देना। और लाइक कर लिया या नहीं, भूल तो नहीं गए? देखो एक बार। कौटिल्य द्वारा लिखित पुस्तक अर्थशास्त्र का संबंध किससे था? तो राजनीति से था। अशुद्धियों के कारण द्रव का क्वथनांक क्या हो जाता है? तो बढ़ जाएगा अशुद्धियों के कारण। फुटबॉल टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, सही आंसर है। मानव शरीर का रक्त बैंक किसे कहा जाता है? तो सही आंसर है प्लीहा या फिर स्प्लीन या फिर तिल्ली। कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? तो काली मिट्टी, बिल्कुल सही आंसर है। लंदन किस नदी के किनारे है? तो थेम्स नदी। लंदन को, लंदन में थेम्स नदी को लंदन की गंगा कहा जाता है। हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर अकबर और किसके बीच लड़ा गया? तो महाराणा प्रताप, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
कांसा किसका मिश्रण है? तो तांबा और टिन बिल्कुल सही आंसर है। सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो एसिटिक अम्ल बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कवकों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो माइकोलॉजी बिल्कुल सही आंसर है। कोशिका की खोज किसने की? तो रॉबर्ट हुक सोलह सौ पैंसठ ईस्वी बिल्कुल सही आंसर है। रेड डाटा बुक में किसका विवरण दिया गया है? तो संकटापन्न पादप और जीव जंतु बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किसने किया? तो हरगोविंद खुराना बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। दिया सलाई की नोक में होता है तो लाल फास्फोरस बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कहां पर है? तो मैसूर कर्नाटका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? आंत बिल्कुल सही आंसर है। पेनिसिलिन की खोज किसने की? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो कैस्पियन सागर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो विंस्टन चर्चिल बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। <clears throat> सुभाष चंद्र बोस को सर्वप्रथम नेताजी किसने कहा? एडोल्फ हिटलर बिल्कुल सही आंसर है। प्रतिध्वनि या इको सुनने के लिए श्रोता और परावर्तक सतह के बीच न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? तो सत्रह मीटर। मरणोपरांत प्रथम भारत रत्न किन्हें दिया गया? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा लाल बहादुर शास्त्री बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चिकित्सा पर आधारित पुस्तक चरक संहिता के लेखक कौन है? तो चरक। बुल को, जिनको सांड कहा जाता है, को वश में करने का खेल जलीकट्टू किस राज्य से संबंधित है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। सार्स क्या है? तो एक विषाणु जनित रोग है। सार्स का फुल फॉर्म क्या है? तो सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऋग्वेद में अघन्य मतलब वध योग्य नहीं शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? तो गाय के लिए किया गया है। न्यूमिस्मेटिक्स किसका अध्ययन होता है? तो सिक्कों व धातुओं का अध्ययन होता है। विक्रम संवत कब प्रारंभ हुआ? तो सही आंसर हो जाएगा संतावन ईस्वी पूर्व में। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? तो धर्मपाल बिल्कुल सही आंसर है। कृष्णदेव राय किसके समकालिक थे? तो बाबर यहां पर सही आंसर हो जाएगा। विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? तो सुपीरियर झील बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। संविधान सभा के अस्थायी सदस्य कौन थे? अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो सच्चिदानंद सिन्हा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। फ्लाइंग सिख के उपनाम से कौन जाने जाते हैं? मिल्खा सिंह बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। रग्बी फुटबॉल प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो पंद्रह बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ? तो माउंटबेटन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ? तो 1907 सूरत अधिवेशन में हुआ था। गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसने लिखा है? तो गीता रहस्य नामक ग्रंथ आपका लिखा है बाल गंगाधर तिलक ने। लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 25 वर्ष बिल्कुल सही आंसर है। राक्षस, अच्छा इसका एक क्वेश्चन और पूछता हूं, यदि पीएम, यदि प्राइम मिनिस्टर आपका राज्यसभा का उम्मीदवार है तो उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए?
कमेंट करके बताइए। राक्षसी तागड़ी या तालीकोटा या बन्नी हट्टी का युद्ध किस वर्ष हुआ? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी। गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहां पर दिया है? तो सारनाथ बिल्कुल सही आंसर है। मुमताज महल का असली नाम क्या है? तो अर्जुमंद बानो बेगम बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान सभा का प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारतीय सब्जी शोध संस्थान कहां पर है? वाराणसी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सूर्य एवं पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी उपसौर जिसको बोलते हैं किस दिन होती है? तो तीन जनवरी यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पृथ्वी सूर्य से अपने अधिकतम दूरी पर कब होती है? तो चार जुलाई जिसको अपसौर बोलते हैं सही आंसर हो जाएगा। विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक क्या है? तो चांदी यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। डेसिबल का प्रयोग किसके मापन के लिए किया जाता है? तो सही आंसर है आपका ध्वनि की तीव्रता। भारत का राष्ट्रीय खेल किसे माना जाता है? तो हॉकी बिल्कुल सही आंसर है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? सिनेमा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कामसूत्र के लेखक कौन है? तो वत्स्यायन बिल्कुल सही आंसर है वो हो जाएगा। मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तो पीयूष ग्रंथि जिसको पिट्यूटरी ग्रंथि भी बोलते हैं। तंत्रिका ऊतक की कार्यात्मक इकाई क्या है? तो न्यूरॉन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पोलियो वैक्सीन की खोज किसने की? तो जोनास ई साल्क बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कालाजार रोग किसके कारण होता है? तो प्रोटोजोआ यहां पर सही आंसर हो जाएगा। भारतीय कृषि अनुसंधान परिसर का मुख्यालय कहां है? तो नई दिल्ली बिल्कुल सही आंसर है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार सर्वप्रथम किसे मिला? तो देविका रानी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। डीएनए का द्विकुंडलित संरचना मॉडल को किसने प्रतिपादित किया? तो वॉटसन एवं क्रिक बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जल गैस किसका संयोजन है? तो सीओ प्लस एच टू बिल्कुल सही आंसर है। भिलाई इस्पात संयंत्र किसकी सहायता से स्थापित किया गया? तो भिलाई इस्पात रूस। पेरिस शहर किस नदी के किनारे है? तो सीन नदी बिल्कुल सही आंसर है। सारगैसो सागर किस महासागर में स्थित है? तो ये सही आंसर हो जाएगा उत्तरी अटलांटिक महासागर। किस संविधान संशोधन अधिनियम को मिनी संविधान कहा जाता है? तो बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर। दाचीगम नेशनल पार्क कहां पर है? तो जम्मू कश्मीर में दाचीगम नेशनल पार्क है। कमेंट करके बताना है कि भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क कौन सा है? भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क कौन सा है? महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष लौटे? उन्नीस सौ पंद्रह बिल्कुल सही आंसर है। गुरु शिखर किस पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है? तो अरावली बिल्कुल सही आंसर है। लावणी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो महाराष्ट्र बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कोणार्क का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो उड़ीसा बिल्कुल सही आंसर है। परम शून्य ताप का मान कितना होता है? तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस बिल्कुल सही आंसर है। धातुओं का राजा किसे कहा जाता है? तो सोना बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पीतल किसका मिश्र धातु है? तांबा जस्ता बिल्कुल सही आंसर है। विवेकानंद रॉक मेमोरियल कहां पर स्थित है? तो कन्याकुमारी में तमिलनाडु। धान का प्रसिद्ध खैरा रोग किसकी कमी के कारण होता है? जस्ता बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? शैवाल बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। लॉर्ड होल्डिंग ने बंगाल विभाजन किस वर्ष रद्द किया? तो उन्नीस सौ ग्यारह बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो ए ओ ह्यूम बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
मुंबई किस द्वीप पर बसा है? तो सॉल्ट सेट द्वीप पर बसा है, बिल्कुल सही आंसर है। शाम का तारा या भोर का तारा किसे कहते हैं? शुक्र ग्रह, बिल्कुल सही आंसर है। 20 हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज आवृत्ति वाली ध्वनि को क्या कहते हैं? तो श्रव्य या ऑडिबल ध्वनि। प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने ज्ञात किया? तो यहां पर रोमर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारत के प्रमुख समाज सुधारक राजा राममोहन राय की समाधि कहां पर है? तो ब्रिस्टल या ब्रिटेन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू बिल्कुल सही आंसर है। भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली कहां से ग्रहण की गई? तो ब्रिटिश संविधान बिल्कुल सही आंसर है। भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहते हैं? तो स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अमजद अली खां किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? सरोद बिल्कुल सही आंसर है। सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका शुक्र। प्राचीन सिक्कों पर वीणा बजाते हुए दिखाए गए हिंदू राजा कौन थे? तो समुद्रगुप्त बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? केरल बिल्कुल सही आंसर है। एक काटा हुआ हीरा क्यों जगमगाता है? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी किस नाम से जानी जाती है? तो सांगपो नदी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। वाहनों में पीछे का दृश्य देखने के लिए कौन सा दर्पण यूज होता है? तो सही आंसर है उत्तल। प्रतिरोध का ऐसा ही मात्रक तो ओम बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो ऑक्सैलिक अम्ल बिल्कुल सही आंसर है। मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, वास्तविक संस्थापक। हाइड्रोजन बम किसके द्वारा विकसित किया गया? तो एडवर्ड टेलर बिल्कुल सही आंसर है। रेडियो कार्बन डेटिंग किसकी आयु का पता लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो सही आंसर है जीवाश्म। कौन सा तत्व सूर्य में सर्वाधिक पाया जाता है? तो हाइड्रोजन बिल्कुल सही आंसर है। भारी जल का रासायनिक सूत्र डी टू ओ या फिर ड्यूटेरियम, ड्यूटेरियम ऑक्साइड सही आंसर है। मधुमक्खी के डंक में कौन सा अम्ल होता है? तो मैथेनाइक अम्ल या फिर फार्मिक अम्ल बिल्कुल सही आंसर है। मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? बृहदत्त बिल्कुल सही आंसर है। होम्योपैथिक के संस्थापक कौन थे? तो हैनीमैन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निद्रा रोग पैदा करने वाला प्रोटोजोआ है तो ट्रिपेनोसोम बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हरियाणा हरिकेन के नाम से कौन जाना जाता है? कपिल देव को बोला जाता है हरियाणा हरिकेन। हर्यक वंश का संस्थापक कौन था? तो बिंबिसार बिल्कुल सही आंसर है। मालगुड़ी डेज पुस्तक के लेखक कौन है? आर के नारायण बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो कृषि यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। काजीरंगा नेशनल पार्क कहां स्थित है? तो सही आंसर है आपका असम। एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून बिल्कुल राइट आंसर है। एक अश्व शक्ति मतलब एक एचपी किसके बराबर होता है? तो सात सौ छियालीस वॉट के बराबर होता है। पक्षियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो ऑर्निथोलॉजी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। प्रसिद्ध चीनी यात्री हैनसंग किसके शासनकाल में भारत आया? तो हर्षवर्धन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो एंजल जलप्रपात कैरोनी नदी पर वेनेजुएला। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, पृथ्वी की बहन या पृथ्वी की जुड़वा ग्रह किसे कहा जाता है? तो शुक्र या वीनस बिल्कुल सही आंसर है। संसद के प्रत्येक सदन की कार्रवाई में संसद का सदस्य ना होते हुए भी कौन भाग ले सकता है? तो महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल। लोसांग उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? सिक्किम बिल्कुल सही आंसर है। विश्व का सबसे छोटा फूल कौन सा है? तो वुल्फिया बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? तो रिप्लेशिया बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मानव शरीर का सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत। बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा किस भाषा में लिखी है? तुर्की भाषा में लिखी है। मौसम संबंधी घटनाएं वायुमंडल की किस परत में होती है? तो क्षोभ मंडल, जिसको ट्रोपोस्फीयर बोलते हो। भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा कब अंगीकृत किया गया? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। भारतीय संविधान को कब लागू किया गया? सही आंसर है 26 जनवरी 1950। प्रसिद्ध चीनी यात्री फाह्यान किसके शासनकाल में आया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था। बीबी का मकबरा कहाँ है? तो बीबी का मकबरा औरंगाबाद महाराष्ट्र में। हो चुके हैं 200 सुपर फास्ट क्वेश्चन और ये रहा आपका सरप्राइज क्वेश्चन। सरप्राइज क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है, ये आपको कमेंट करके मुझे बताना है। कैसे लगा सुपर फास्ट 200 क्वेश्चन का वीडियो? देखो भाई, इतनी मेहनत कर रहे हैं तो प्लीज शेयर दबा के कर दिया करो यार, प्लीज कर दिया करो शेयर, जितना हो सके उतना शेयर कर दो। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। देखिए केवल और केवल आपका 20 मिनट लगभग में आपका पूरा वीडियो हो गया। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।